Hi everyone and welcome to educaptain. So यार CUET 2024 के एप्लीकेशन फॉर्म जब से आउट हुए GENERAL TEST को लेके बहुत बड़ी Confusion हो गई है। अच्छा, GENERAL TEST दिखता एक ही सब्जेक्ट है, पर इस एक पेपर के अंदर हमारे एक्चुअल में तीन सब्जेक्ट है। तो क्या हमारे लिए तीन सब्जेक्ट का लोड लेना, चाहे वो हमारा क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड हो, मतलब कि टेंथ तक की मैथ्स हो, लॉजिकल रीजनिंग हो, जीके भी इसके अंदर पूछता है, क्या वो लोड लेना वर्थ है भी या नहीं है? तो वीडियो को ना दो हाफ के अंदर डिवाइड कर रहा हूँ। सबसे पहले मैं ये जो कंपलसरी वाली चीज़ है ना, क्या ये GENERAL TEST देना कंपलसरी है भी या नहीं है, इसके ऊपर टिप्पणी दूँगा। आपको लगता है कि मुझे कंपल्सन मुझे दिख रही है तो आप सिलेबस और प्रिपरेशन की स्ट्रैटेजी की तरफ आगे बढ़ना, अदरवाइज आप वीडियो को स्किप कर सकते हो क्योंकि आपका समय बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बाकी आपकी पर्सनल डाउट के लिए देखो, CUET को लेके बहुत सारे डाउट होंगे। मैंने एक Telegram ग्रुप बनाया भाई Entrance ki Mehfil करके, आप वहाँ पे आ सकते हो। आप देख सकते हो मैं बच्चों से वन टू वन इंटरेक्ट करता हूँ, उनको प्रॉपर कहीं भटकने नहीं देता, हर एक चीज़ मैं उनको गाइड करता हूँ। और अगर आप यहाँ पे खोल के देखोगे ना तो आप ये देख लो भाई, उनके हर एक डाउट का जो मैंने सब जवाब है वो प्रॉपर वॉइस नोट के थ्रू जो है वो दिया। मैं वीडियोज़ बना बना के बच्चों से वहाँ पे कनेक्टेड रहता हूँ। तो यार देखो, अब यहाँ पे चलते सबसे पहले कि कंपल्शन को समझते हैं भी या नहीं है। देखो यार, दो तरीके के बच्चे हैं, ठीक है। अब इन दोनों में से आपको ये फिगर आउट करना है कि आप किस कैटेगरी के अंदर हो। पहले हमारा वो बच्चा जिसको बहुत क्लैरिटी है कि सर मुझे कोर्स जो है ये परस्यू करना और इस यूनिवर्सिटी से परस्यू करना है, ये एक तरीके का बच्चा हो गया। दूसरी तरीके का बच्चा हो गया कि सर उतनी क्लैरिटी नहीं है अभी माइंड के अंदर, कोर्स का भी ठीक है, एक दो कोर्सेज पता है वो मिल जाएँगे तो ठीक है, एक दो फेमस यूनिवर्सिटी पता है, बाकी यूनिवर्सिटी का उतना आइडिया नहीं है। तो देखो यार, मैं दोनों ही बच्चों के लिए ना बिल्कुल कायदे से बात करूंगा। यहाँ पे आपको करना क्या होगा, हालांकि अभी अगर आप लोगों ने फॉर्म फिल नहीं किया तो अभी एक दो दिन और रुक जाना क्योंकि वेबसाइट पे काम चल रहा है। मैं आप लोगों को बता दूं कि भाई एनटीए की जो हमारी CUET की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो है हमारी exams dot N T A dot A C dot in, ठीक है। इसी के ऊपर आपको सारी इन्फॉर्मेशन जो है मिलने वाली है। अब मैं थोड़ा सा अपना परिचय दे देता हूँ भाई। मेरा नाम है Bhupendra Singh, Delhi University Shaheed Sukhdev College of Business Studies से मैंने अपनी बैचलर्स की है और आईपी यूनिवर्सिटी से मैंने अपनी मास्टर्स की है। तो आपको जो गाइडेंस मैं दूंगा ये बिल्कुल आपको बहुत सही जगह से गाइडेंस मिल रही है, ठीक है भाई। आगे आ जाओ। अब इसको कंक्लूड करने के लिए इस वेबसाइट पर मैं आने के बाद यहाँ पे C U E T dot common university entrance test, यहाँ पे एक बार मैं जब आ जाऊँगा तो मैं यूनिवर्सिटी वाले सेक्शन के अंदर आ जाऊंगा। अब मेरा वो वाला बच्चा जिसको क्लैरिटी है मुझे किस यूनिवर्सिटी से क्या परस्यू करना है, फॉर एग्जांपल मान लेते हैं कि भाई मुझे दिल्ली यूनिवर्सिटी से, मैं मान लेता हूँ दिल्ली यूनिवर्सिटी। अब देखो कल तक यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली इसके अंदर एड, एडेड नहीं था, बट आज एडेड है। तो वेबसाइट पे थोड़ा काम चल रहा है, इसलिए आप जो आपके फॉर्म्स है उसको भी एटलीस्ट सात आठ मार्च तक तो रोक कर ही रखना, फिर उसके बाद फिल करना। यहाँ पे मैं खोल देता हूँ। बाप यहाँ पे इस यहाँ पे जब भी आप आओगे तो इस दिल्ली यूनिवर्सिटी से आपको जो भी कोर्स करना है उसकी एलिजिबिलिटी आगे दी हुई है। फॉर एग्जांपल मैं कोई रैंडम कोर्स खोल लेता हूँ। लेट से मैंने यहाँ पे खोला कि भाई आ, मुझे जो है यहाँ पे let says let says let says let says B A honours sociology करना है, ठीक है। मान लो बी ए ऑनर्स मुझे सोशियोलॉजी यहाँ पे करना है, तो मैंने क्या किया भाई, सबसे पहले इन्होंने एलिजिबिलिटी दी हुई है कि मुझे any one from section one, मतलब कि मुझे एक लैंग्वेज देनी है, ठीक है भाई, मुझे एक लैंग्वेज देनी है, प्लस उसके बाद इन्होंने तीन डोमेन दिए हुए हैं। अब अगर मेरे ब्रेन को ये क्लैरिटी है ना कि मुझे भाई सिर्फ और सिर्फ दिल्ली विश्वविद्यालय जाना है, वहाँ से मुझे सोशियोलॉजी जो है बीए ऑनर्स का करना है, इसके अलावा मैं कहीं नहीं जा सकता और मैं कहीं नहीं जाना चाहता, तो, तो आप GENERAL TEST बिल्कुल मत देना। लेकिन अगर आप बीए ऑनर्स सोशियोलॉजी की किसी और यूनिवर्सिटी के अंदर एलिजिबिलिटी देखोगे तो वहाँ पे हो सकता है, मैं ये कह रहा हूँ कंपलसरी नहीं कह रहा, हो सकता है कि वहाँ पे इसके साथ जो है, इसके साथ आपको GENERAL TEST मैंडेटरी किया हो। तो भाई अगर आपका ये है कि सर दिल्ली यूनिवर्सिटी नहीं मिला तो बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी ले लेंगे, सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ हरियाणा ले लेंगे, और वहाँ पर मैक्सिमम यूनिवर्सिटीज़ के अंदर GENERAL TEST मैंडेटरी किया हुआ है, ठीक है। तो भाई देखो फॉर द सेफर साइड मैं चीज़ों को अगर कंक्लूड करके चलूँगा ना, तो आप GENERAL TEST दो, ठीक है। अब वो बच्चे जिनके सब्जेक्ट के अंदर, जिनके कोर्स के अंदर GENERAL TEST मैंडेटरी किया ही हुआ है, तो भाई आप लोग तो प्रॉपर प्रिपेयर करके GENERAL TEST दो। अब वो बच्चे जिनके कोर्स के अंदर GENERAL TEST नहीं दिया हुआ, वो ज़्यादा खासा इसका लोड लो मत, क्योंकि आपके ब्रेन को तो क्लैरिटी है ना किस यूनिवर्सिटी के अंदर मुझे एडमिशन लेना है। तो देखो भाई यहाँ पे आप लोग करो क्या, आप लोग क्या करो कि भाई अपना नॉर्मल जो है जिस भी सब्जेक्ट के लिए चाहे एक लैंग्वेज तीन डोमेन आप देना चाह रहे हो आप उसको दो। यहाँ पे बच्चों के मन के अंदर एक बहुत बड़ी Confusion और है, मैं आप वो Confusion भी दूर कर देता हूँ। बच्चों के मन के अंदर ये चल रहा है कि सर मान लेते हैं, मान लेते हैं कोई भी मेरा एक कोर्स है एक्स, ठीक है, मेरा एक कोर्स है एक्स, उसके लिए मुझे जो एलिजिबिलिटी ये दी हुई है कि भाई मुझे लैंग्वेज देना है, ठीक है, उसके साथ मान लेते हैं कि मुझे आगे थ्री डोमेन देने हैं, ठीक है, ये मेरी एलिजिबिलिटी दी हुई है। अब मान लो इसके साथ अगर मैं GENERAL TEST, क्या इसके साथ अगर मैं GENERAL TEST अपनी तरफ से दे आता हूं तो क्या मेरे इस कोर्स के एडमिशन के ऊपर इंपैक्ट पड़ेगा? So the answer is no. मैं इसको बहुत ही क्लियर शब्दों के अंदर आप लोगों को समझाना चाहूँगा कि बेटा जब आपकी एलिजिबिलिटी सिर्फ इतनी ही है ना, तो जो पोर्टल है वो सिर्फ और सिर्फ इतना ही चेक करेगा, वो यहाँ तक आएगा ही नहीं। बस GENERAL TEST देकर फ़ायदा ये होगा कि वो यूनिवर्सिटी जहाँ पे सेम कोर्स के लिए GENERAL TEST मैंडेटरी किया हुआ है, वहाँ इसके मार्क्स जो है वो ऐड होंगे, बाकी यूनिवर्सिटी के अंदर ऐड नहीं होंगे। तो आप लोगों के लिए एक जो है विन विन सिचुएशन जो है वो क्रिएट करके देगा, ठीक है। अब जो है आप वीडियो स्किप कर सकते हो अगर आपको जवाब मिल रहा हो कि भाई कंपलसरी है या नहीं है। अब उसके बाद अगर मैं इसकी सिलेबस की बात करता हूँ तो यार देखो इसके अंदर मेजर हमारे तीन सब्जेक्ट्स आते हैं। सबसे पहले हमारा क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड होता है जो कि टेंथ तक का मैथ्स होता है, ठीक है। देन उसके बाद हमारा लॉजिकल रीजनिंग होता है जिसके अंदर हमारे फिगर्स के क्वेश्चंस, हमारे सीरीज के क्वेश्चन, मैं पूरा सिलेबस अभी दिखाऊंगा, ये सब आता है। और देन उसके बाद हमारे जी के करंट अफेयर्स आता है। टोटल हमारे साठ क्वेश्चन होता है जिसमें से पचास हमें क-, जो है वो अटेम्प्ट लेने पड़ते हैं। क्वेश्चन ठीक करने पर प्लस फाइव मिलता है और, अ, गलत करने पर माइनस वन की नेगेटिव मार्किंग होती है।
अब यहाँ पे इसके प्रॉपर जो चैप्टर्स हैं वो चैप्टर्स मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ भाई। इसका एक्सेल का लिंक जो है मैं आपको प्रॉपर डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे रहा हूँ। यहाँ पे जब आप इसको नीचे खोलोगे तो क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के अंदर क्या क्या आता है, आपका नंबर सिस्टम आता है, LCM, SF, surds and indices, sequence and series, average derivation, percentage, ratio, proportion, interest, profit and loss, work pipe and cistern, ठीक है। तो मतलब कि आपका नंबर सिस्टम पूरा अरिथमेटिक, अरिथमेटिक का मतलब हो गया भाई यहाँ पे जिस बच्चों को नहीं पता मैं आप लोगों को बता देता हूँ। अरे कहाँ गया बेटा, हाँ जी, अरिथमेटिक का अपना मतलब हो जाएगा यहाँ पे ये जो आप ये देख रहे हो एवरेज एंड एलिगेशन से लेके आपका प्रॉपर जो ये है टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस तक, ये प्रॉपर आपका अरिथमेटिक होता है। और देन उसके बाद आपका अलजेब्रा भी आता है, equation, mensuration, geometry, coordinate geometry, trigonometry, statistics और प्रोबेबिलिटी, ठीक है। देन उसके बाद आपके बोर्ड मास वाले भी क्वेश्चन आते हैं। ये आपका क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का सिलेबस है प्रॉपर, ठीक है। देन उसके बाद लॉजिकल रीजनिंग का सिलेबस आप यहाँ पे प्रॉपर नीचे देख सकते हो कि भाई आपका एनालॉजी आता है, आपका सीरीज आता है, क्लासिफिकेशन आता है, लॉजिकल ऑर्डर ऑफ वर्ड्स आता है, डायरेक्शन सेंसेस आता है, कोडिंग डिकोडिंग आता है, क्लॉक्स एंड कैलेंडर्स आता है, ranking and time sequence test नहीं आता, बहुत से लोग कराते हैं, समय खराब करवाते हैं। देन उसके बाद सिटिंग अरेंजमेंट आपका आता है, ब्लड रिलेशन पजल, पजल्स भी जो है लास्ट ईयर पूछी नहीं, पूछी नहीं गई थी, ठीक है। देन उसके बाद जो है आपका सेलॉग आता है, स्टेटमेंट एंड अजम्पशन आपकी जो है उतने नहीं आते, कोर्सेज ऑफ एक्शन भी नहीं आता, डेटा सफिशिएंसी नहीं आता। देन उसके बाद आप देखोगे कि भाई Venn diagram, embedded figure, input output के क्वेश्चन आगे आगे हैं, counting of figures, water image, mirror image, ये सारे चैप्टर्स जो आपके आते हैं। देन सिमिलरली आपका, आपका जो है वो प्रॉपर आप जीके का भी देख सकते हो, इसके अंदर आपका हिस्ट्री आता है, इसके अंदर आपका पॉलिटी आता है, देन उसके बाद आपके नोबल प्राइजेज आते हैं, बुक्स एंड ऑथर्स आता है, इकोनॉमिक्स आता है। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को प्रिपेयर करनी होती है। अब यहाँ पे इसकी स्मार्ट अप्रोच क्या होगी, वो स्मार्ट अप्रोच मैं आप लोगों को समझा देता हूँ भाई। देखो यहाँ पे ना दो चीज़ें भाई, हम इसको ना दो नज़र से देखेंगे। सबसे पहले कि हमारे जो बोर्ड्स हैं, बोर्ड्स के अंदर हम इसको कैसे मैनेज करके चले। भाई देखो तीन सब्जेक्ट मैंने बोले हैं, इसके अंदर मैंने जो जीके बोला ना, इसको फिलहाल बोर्ड के टाइम पे गोली मार दो। क्या मार दो? गोली मार दो, क्योंकि ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसको बाद में आपको रट्टा मारना ही है। आपको क्या करना है, आप अपने नॉर्मल बोर्ड्स की पढ़ाई जो कर रहे हो उसको नॉर्मल करते रहो भाई। डेली सिर्फ और सिर्फ एक आर निकाल लो। किसके लिए? डेली सिर्फ और सिर्फ एक आर निकाल लो। इस एक आर को जो है ऑल्टरनेटिव लेके चलना। एक दिन आप जो है अपना मैथ्स पढ़ना, ठीक है, और दूसरे दिन आप जो है अपना लॉजिकल रीजनिंग पढ़ना। सिर्फ इसी को, इसी चीज़ को फॉलो करो इस महीने, एटलीस्ट अपने मार्च मार्च तक इसके ऊपर लोड मत आने दो। और जब हमारा अप्रैल चढ़ेगा तब हम अपने स्टडी आवर जो है बढ़ा देंगे। अभी होगा क्या, अभी से जो चीज़ों को खींचते हुए चलोगे तो आपका मैक्सिमम सिलेबस जो है वो कंप्लीट होता चले जाएगा, चीज़ें ईजिली कवर हो जाएगी। बाकी आपको इसको प्रिपेयर करना कैसे, तो भाई फ्री ऑफ कॉस्ट, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट जो आप लोगों की हमने चीज़ें कवर कराई हुई है। आपको गूगल पर लिखना क्या है, आपको गूगल पर लिखना है बस study dot educaptain dot in, ठीक है। क्या लिखोगे? Study dot educaptain dot in, और ये लिखने के बाद आप इस पेज पर पहुंच जाओगे। यहाँ पे फ्री कोर्स के अंदर चले जाना मेरे बेटा। फ्री कोर्स में जाने के बाद आप जो है यहाँ पे देखोगे कि भाई यहाँ पे एक सेकंड, ये आपसे जो आपका नंबर वगैरह मांगेगा, ठीक है। हालांकि मैंने अभी लॉग इन नहीं किया और मैं अपना नंबर देना भी नहीं चाहता, ठीक है।
इसके अंदर प्रॉपर पूरी कंप्लीट लॉजिकल रीजनिंग, पूरा क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, हर एक चीज़ आप लोगों की कराई हुई है। साथ ही साथ आपके इंग्लिश लैंग्वेज की भी प्रॉपर प्रिपरेशन चैनल के ऊपर चल रही है। हमारा यूट्यूब चैनल आप खोल के देखिएगा, प्लेलिस्ट वाले सेक्शन के अंदर आके जब आप देखोगे तो आपको बिल्कुल ब्रॉड लेवल पे क्लैरिटी मिल रही होगी कि यहाँ पे जो इंग्लिश भी मैं प्रॉपर आप लोगों की कवर करवा रहा हूँ। और बाकी येस, मैं बहुत अमेजिंग कोर्सेज जो है वो आगे आप लोगों के लिए लॉन्च करने वाला हूँ। दिल थाम के बैठे रहिएगा और येस, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट सेक्शन के अंदर प्यार ज़रूर बसाइएगा। बाकी स्टिल कोई डाउट होता है Telegram आप लोगों का इंतजार कर रहा है। मिलता है ऐसे किसी बेस्ट ऑथेंटिक जेन्युइन वीडियो के अंदर, मुझे दीजिएगा इजाज़त। Till then bye and take care.